आउज बिल्लाहिमिन शेटान इर्वजी बिस्पिल्लाहिर रख्माहिर रवहीम अस्सलाम अलेकुम इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप लो मैं हूँ आपको साइंस की वर्किंग करवाऊंगी जुर्ण इससे पहले मैं आपको URIGHT NUMBER seven का वर्क किम्प्रीट करवा चुकी है तकरीबन बुक पे मैं हमें आपको रिरिंग करवादी है दिया इस्ट्रेंग بी हो गया है इकलेकिंस और इसके बाद बुक वर्किंग भी हो गई है तो आज हम इस लेशन का last work के हमी MCQs करेंगे तो आप लोग अपनी coffee ready करनी देए student और आते हैं हम board की तरह और MCQs right करते हैं ओके student ओके student coffee ready है तब आप शुन की साइस की CW coffee सबसे पहरे आपने heading डाली है work at machine unit number 7 MCQs ओके इसके बाद हम स्टार्ट करते है number 1 से a push और a pull is called dash a push और a pull is called dash तो dash भी क्या आएगा force, work या energy push और pull जब उट करते हैं तो फिर क्या होता है energy होती है ना force होता है ना ताकत रखती है तो लिहादा यहाँ पर आएगा force एके student force पर लिख लगाए a push और a pull is called force one complete हो गया है number 2 पर आएगे number 2 में है to push a heavy thing we need dash force to push a heavy thing we need dash force तो जब हम heavy thing यानि बहुत भारी चीज़ों को push करते हैं तो हमें ज़्यादा energy की शुरत होती है या no नहीं शुरत होती है या more energy की शुरत होती है या less तो क्या आएगा right option क्या है more good यानि के जब हम heavy things heavy चीज़ों को जखेते हैं push करते हैं तो हमें ज़्यादा energy की शुरत होती है ज़्यादा force की शुरत होती है अब हमारे number 2 भी complete होगे अब हम number 3 पर आते हैं देखते है number 3 में क्या है dash help us to do work ओके students तो हम number 3 की तरह आते हैं number 3 में क्या है dash help us to do work dash help us to do work तो अब हमारा right option क्या है देखें तीन option दिये है number 1 पर है machine number 2 पर है cars और number 3 पर है aeroplane तो right option क्या है machines good machine पर हम right का click लगाएंगे और यहाँ पर machines help us to do work machine है क्या करती है मदद करती है ना काम में हमारी okay तो हम आते है number 4 की तरह देखते है number 4 में क्या है a bottle opener is a small dash a bottle opener is a small dash जो bottle opener होता है वो किसे खुलता है small machine से खुलता है यह small car से या crane से तो right answer क्या है machine small machine च्छोटी सी machine हो कहना दी है जिससे वो opener जो होता है तो उसको हम small machine कहते हैं okay तो a bottle opener is a small machine तो यह भी हमारा complete हो गया number 4 अब हम आते हैं number 5 की तरह number 5 पे है the food of a machine is called dash the food of a machine is called dash तो तीन option है number 1 पे है food, number 2 पे है fuel और number 3 पे है water तो हमारा right answer क्या हो का जो food होती है machine की जिससे वो चंती है काम करती है तो उसको हम क्या कहते है fuel very good number 2 को टिक लगाईए fuel the food of a machine is called fuel machine जिससे चलती है उसकी खराग क्या होती है fuel होती है petrol की सुरत में oil की सुरत में यस यह जी जो भी है उसको हम fuel का नाम देते है okay number 6 पर आते हैं number 6 पे है fuel gives dash to the machine to rover तो क्या है का fuel gives dash dash में तीन option है हमारे पास number 1 पे है work number 2 पे है energy और number 3 पे है petrol तो fuel gives तो fuel क्या देती है हमें वर्ट देती है energy है petrol तो हमें right answer है energy okay energy पे हम right का टिक लगाएंगे okay तो यहां पर आएका fuel gives energy to the machine to do work यारी के fuel से जो हमें क्या मिलते है energy मिलती जिसकी बद्से मेशीन चलती है अरकत करती है काम करती है प्रहादा यह हमारे 6 हो गए हैं अब हम आते है number 7 की तरफ तरफ